ओम्श्री साई राम साई प्रेम वानी के हमारे आज के प्रसारण में आप सब का हार्दिक स्वागत है आज हम आप सब के लिए लेकर आए हैं सुमधुर कारिक्रमों की मनमुहक्षिन खला आज के प्रसारण में आप प्रेमा वतार श्री सत्यसाई कारिक्रम के अंतरगत दिव्य जीवनी, सत्यम शिवं सुंदरम पुस्तिकामे वर्नित, भगवान बाबा के अलोकिक जीवनकाल के कुछ प्रसंग, एवं साई का प्यार जीवन आधार के तहत एक मनोरम भेंटवारता स साथी साथ अवतार वानी के अंतरगत श्री भगवान द्वारा दिये गए एक दिव्य संदेश का एक भाग भी सुनेंगे, तो चलिए कारिक्रम का शुभारंब करते हैं अब प्रस्तुत है हमारा कारिक्रम अवतार वानी भगवान बाबा द्वारा 27 अगस्त सन 1984 को श्रीमत भगवत गीता पर दिये गए दिव्य संदेश का एक भाग आज हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं इसी लिए कहा गया नौ छेदों के चमडे का है पुतला घड़ा नहीं चमकीले रत्न जड़ा पल पल दुरगंध निश्रित करे सुगंध कभी भी नहीं प्रसारता ऐसे देह तत्वसे युप्त इसे दैवत्वसे प्रयत्न करने पर यह दिव्यता में परिवर्तित हो जाएगा परन्तु मानव विश्वास कर रहा है कि यह देह भोगों का उपभोग कराने वाली एक उपाधी है वह इसे एक उपकरण मान रहा है इसी लिए इसे अनेक बुरे मारगों में प्रविष्ट करा रहा है श्री कृष्ण ने कहा कि यह देह मानवता का अंतिम निश्कर्ष नहीं है श्री कृष्ण ने कहा हेवत्स देही से अवगत होने के लिए ही देह प्रदान की गई है पशु पक्षी और जानवरों की अपेक्षा तुम्हें अधिक बुद्धि मत्ता प्रदान करने का आंतरिक अर्थ यही है पशु पक्षी और जानवरों में वैचारिक शक्ति इतनी तीवर नहीं होती है मानव प्रतेक्षण अपनी वैचारिक शक्ति के सहारे एक-एक विशय का अनुभव प्राप्त कर रहा है अपने तत्व से अवगत होने के लिए उसे अपनी वैचारिक शक्ति का उपयोग करना चाहिए प्रतेक्षण अपनी वैचारिक शक्ति के सहारे एक वैचारिक शक्ति का शक्ति का शक्ति के लिए प्राप्त कर रहा है हमारी प्रतिज्याओं को विनष्ट करने वाले इस काम तत्व का सबसे पहले उन्मूलन करना चाहिए इच्छाएं अवश्य होनी चाहिए इच्छाओं के बगएर मानव इस जगत में पल भर भी जी नहीं सकता है किन्तु इच्छाएं सदुद्देश्य पूर्ण और दूसरों के लिए आदर्श प्राय होने लायक होनी चाहिए यही सच्ची मानवता है मानव जीवन में समाज को भी लक्ष में रखना चाहिए मानव में समाज का लक्ष ही न हो तो जीवन सार्थक नहीं होगा समाज में जन्म लेकर समाज में पल बढ़कर समाज में ही जीवन बिताने वाला मानव समाज के विरुद्ध जीवन नहीं बिता सकता है मानव चाहे छोटा सा कार्य करे या बड़ा सा कार्य लेकिन यदि वह इश्वर की प्रीति के लिए करता है तो वे सब सार्थक होंगे हम जो भी कारे करते हैं उसे दैवत तुमें परिणत करना चाहिए वर्क मस्ट बी ट्रांस्फॉर्म्ड इंटू वर्शिप हमें कोई भी काम करने से पहले यह विचार लेना चाहिए कि क्या यह मेरे योग्य है की नहीं यह मेरे लायक है की नहीं भीतर से निस्रत होने वाली नव जोतियां इश्वर की जोतियां हैं स्वैम लिंग के प्रकाश हैं स्वस्वरूप के प्रतिभिम्ब हैं अतह इस इश्वरी यते जस्विता का उपयोग हमें कैसे करना चाहिए इस ओर ही हमारा लक्ष होना चाहिए नीव केवलमु चेवनू, कन्नुनू, मुक्कुनू, नोरनु मात्तर में चुस्त्तु नव कानी दानुनिंटी वेलवडेट वुन्टी उक्क दिव्यमेरिक वुन्टी प्रसादमुन नीव गवनिंचिटन लेदू चन्न उथारनम, कुम्भ वर्षम कुरूस्तु उँंटुन्डारि कंद्नी पेंकुल Fauquier नेऎ संचिट नीदू कारतुन्याए कंद्नी शीटूण्ची नव नेऎ पाविस्तुन्दू नेज़ग नेऎ कारतून। तुम केवल कान, आख, नाख और मुह को ही देख रहे हो। परन्तु इनसे निस्रत होने वाले प्रकाश को तुम नहीं देख रहे हो। एक छोटा सा उदाहरण मूसलाधार वर्षा हो रही है। तब खप्रेल से पानी टपक रहा है। कहीं पानी छट की टीन से गिर रहा है। कहीं छट पर लगी नलियों से पानी गिर रहा है। पानी की बूने पेड़ों पर से टपक रही है। इन्हें हम पेड़ से गिरती बूने कह रहे हैं। छट की नलियों से गिरता पानी समझ रहे हैं। समझ रहे हैं कि खप्रेल से पानी गिर रहा है। तीन से गिरता पानी समझ रहे हैं। परन्तु यह सारा पानी बादलों से ही आया हुआ है हर एक की वाक अर्थात वानी दैव वानी ही है छत की नलियां अलग हैं टीन अलग हैं खप्रेल अलग है अतह हमें अनेकता में विद्यमान एकता को पकड़ना चाहिए इस एकता को पकड़ने पर ही भिन्नता दूर होगी भिन्नता के दूर होते ही यह काम तत्व अद्रिश्य हो जाएगा जिस दिन काम अद्रिश्य होगा तब क्रोध के लिए अवसर ही नहीं होगा काम और क्रोध का उन्मूलन करते ही आत्मज्यान स्वस्वरूप का दर्शन कराता है इसे सुनने मात्र से कोई प्रयोजन नहीं है हमें साधना और विचारन के द्वारा इस तत्थ से अवगत होने का प्रयत्न करना चाहिए कि हम में नहित दिव्यता ही एकता है इसी को असतो मा सद गमया तमसो मा जोतिर गमया मृत्योर मा अम्रितंग मया कहा गया है एक एक वस्तु के एक एक स्थान को प्राप्त करने के कारण उसका मूल्य बढ़ता है हम चाहे जैसे भी कर्म करें परन्त उन्हें इश्वर के प्रति समर्पित भावना के साथ करते हैं तो वे भी अत्यनत मूल्यवान हो जाते हैं इश्वर के संपर्क से वह विशय भी पवित्र हो जाता है अभी आप सुन रहे थे अवतार वानी आज आपने भगवान बाबाद्वारा सन 1984 में श्रीमत भगवत गीता पर दिये गए दिव्व संभाशन का एक भाग सुना अब प्रस्तुत है हमारा कारिक्रम प्रेमा वतार श्री सत्यसाई आज इसके अंतरगत हम दिव्व जीवनी सत्यम शिवम सुन्दरम भाग दो पुस्तिका मिवर्नित भगवान बाबा के जीवन काल के कुछ प्रसंगों का एक भाग सुनेंगे इस दैविक परिवर्तन के प्रभाव से अन्य बहुत से कैदियों में भी परिवर्तन आया जैसा की उनके पत्रों से स्पष्ट होता है जब से मैं इस जेल में आया हूँ रामदास के समान सदा राम के ध्यान में तल्लीन रहता हूँ दस वर्षों में एक बार मुझे अपने घर जाने पर अपने स्वजनों, माता, भाई तथा अन्यनाते रिस्तेदारों से मिलने की अनुमती मिलती है मेरी माने मेरा लालन पालन किया और आदमी बनाने के लिए बड़ा त्याग और परिश्रम किया लेकिन उसके बदले में मैंने उसे केवल दुख, शोक और संताप ही दिया है अब जबकि वो व्रिद्धा वस्था में हैं, मैं उसकी सेवा कर सकने में असमर्थ हूँ मुझे बड़ा पश्चा ताप है कुछ वर्षों से मेरे मन में ये प्रेड़ना हुई कि मैं आपके पास आकर रहूँ और आपकी चाकरी करता हुआ ही ये देह त्यागूँ एक कैदी लिखता है एक अपराद के फल स्वरूप, हम तीन भाई इस जेल में सजा काट रहे हैं हम सदा इस बात के लिए प्रेतनशील हैं कि हमारा भटकता हुआ मन आपके चरण कमलों के ध्यान में लगा रहे हम अभागों का भागिये न जाने कब जागेगा हम कब परती-पती भगवान के दर्शन कर सकेंगे एक कैदी लिखता है जब से हमने आपका दिव्य नाम और दिव्य कथा सुनी है तब से ही आपके नाम का सदा मनन करते रहते हैं और नाम स्मरन से हमें वैसा ही आनंद मिलता है जिस प्रकार एक बालक को मिठाई की गोली चूसते रहने से आपके भेजे हुए पत्र और सहित का सभी कैदियों ने बड़े आदर और सम्मान के साथ स्वागत किया है और उसे प्राप्त कर अपने भाग्य को सराहा है वो पत्र एक के बाद दूसरे के हाथ में पहुँचा और आपके संदेश को सभी ने बड़े उत्साह और आनद के साथ अपने हिर्दय में धारण किया उसके दर्शन, स्पर्शम और पठन के सवभागी के इस परधा में वो कागज कई स्थानों पर मूल और फट गया किन्तु हमने उसे चिप्टा कर ठीक कर लिया और फ्रेम में मनवा कर पुझा गरी में रख दिया है जिससे कि उसे सब लोग पढ़ सकें कैदी लोग बाबा को अपने चित्र, पुस्तकें, भजन संग्रह आदी भेजने के लिए लिखते हैं और नोट बुक और कौपियां मंगवाते हैं जिन में वे राम नाम लिख सकें और जितने लाख राम नाम का लक्ष निरधारित किया है उसे सतत रूप में लिखते रहकर पूरा कर सकें कभी वे बाबा को अपने घर में संकट गरस्त बाल बच्चों और भाई बहनों के संबध में लिखते हैं कि बाबा उनकी रक्षा करें बाबा ने ऐसे पत्र पाकर अनेक उबार उन कैदियों के घरों पर मने ओर्डर से रुपए भिजवाएं हैं और उनके द्वारा दिये गए पतों की पुष्टी हो जाने और ये ग्यान हो जाने पर कि उनके लोग वास्तों में जीवित हैं बाबा ने उन्हें कपड़े तथा अन्य वस्तों भिजवाई हैं और सांतोना और सहानुभूती भरे पत्र लिखे हैं श्री कस्तूरी जी लिखते हैं की हृदय परिवर्तन के इन वर्णनों को एक और पत्र से उधारन देकर समाप्त करता हूँ पत्र का लेखक भी साई प्रेरित उन साधकों की संगती पा गया और उसने लिखा मैं नेपाल का निवासी हूँ आप तो हिमाले हुआए हैं और जानते हैं कि नेपाल के लोग भगवान में विश्वास रखने और उन से डरने वाले हैं मैं अपने दुश्कर्मों और पापों के फल स्वरू इस कारागार में दंड भुगत रहा हूँ मैं ये भली प्रकार समझता हूँ कि ये मेरे हित्म है आपने अपने एक पत्र में मेरे एक साथी को लिखा है कि स्रिष्टी के रचैता कमल नाभ को भी कश्ट सहने पड़ते हैं तो फिर हम नश्वर शरीरधारी दीन मनुश्यों की तो बात ही क्या है कुछ महिनों से जेल में आपका नाम स्मरण और कथा का नियमित रूप से पाठ होता है इस भक्ति के प्रवाह में मेरा भी मन और मस्तिश्क डुपकी लगा लेते हैं और साथ साथ उस प्रवाह में बहे चले जाते हैं जो पत्र आपने कुछ दिन पूरू भीजा था उसका मुझ पर पिछले पत्रों से अधिक और गहरा प्रभाव हुआ है मुझे तो ऐसा लगा कि वो पत्र आपने मुझे ही मेरी समस्याओं और उल्जनों को ध्यान में रखते हुए लिखा है जब मैं वो पत्र पढ़ रहा था तो मैं आश्यरिशकित हक का बक्का रहे गया कौन जानता है कब और किस रूप में आपकी कृपा द्रिश्टी होती है आप मेरे हिर्दय में बस गए हैं और मैं आपको अपना हिर्दयवासी साई कहता हूँ हजारी बाग और गया की जेलों में भी बहुत से कैदियों ने बाबा को अपना संरक्षक और सहारा माल लिया है और उनका आश्यरे ग्रहन कर लिया है तेलगू भाशी अन्य कैदियों से उन लोगों को बाबा के संबंध में जानकारी प्राप्त हुई थी और इस से उन्हें नई दिशा मिली जब किसी को सजा हो जाती है और उसे जेल भेज दिया जाता है तो हम उसे भूल जाते हैं और सदा के लिए उसके प्रती उपेक्षा का भाव रखते हैं किन्तु हमें ये जानकर आश्यरी होगा कि बाबा, जेल की दिवारों के भीतर, लोहे के सीख चों के पीछे, दुखी हिरदयों, पश्या ताप के तड़कते मनों, अनिद्रा और बेचैनी में डूबे चित्तों को शान्ती प्रदान करने और ढाढस बंधाने तथा उनके जीवन में नई आशा कर संचार करने के लिए उनके साथ होते हैं अधिकतर अपराध उस समय होता है जब मनुष्य, घ्रणा, विद्वेश, इर्शा और क्रोत के शनिक आवेश में अंधा हो जाता है फिर अपराधी पश्यताप करता है और सिर्धूनता है ऐसे लोगों को जो अपने दोशों और कमजोरियों को समझ कर सच्चे हिर्दै से पश्यताप करते हैं और अपने भावी जीवन को सफल और सार्थक बनाना चाहते हैं सच्चे मार्ग दर्शक और संरक्षक की आवशक्ता होती है जैसा की कहा जाता है कानून अंधा होता है उसकी आग में गीले और सूखे सभी जलते हैं कानून बनाते समय ये विचार नहीं किया गया था कि अपराध क्यूं होते हैं किसी के साथ खुले आम अन्याय हो जाने पर उसके अंतर में कैसी कठोर प्रतिक्रिया होती है बालक बच्पन से ही दूशित वातावरण, गंदगी और बिमारी, जुआ और शराब खोरी, लूट और चोर बाजारी, धोखा और सीना जोरी के बीच पलकर बड़े होते हैं घरों में कलह रहती है और दामपत्य जीवन में एक सूतरता के स्थान पर बिलगाव और तलाक होते हैं बाबा सदा कहते हैं कि सिनेमा का दुष प्रभाव इस वातवरन को और भी अधिक दूशित कर रहा है और विशेश रूप से बच्चों द्वारा कानून का उलंगन करने के मामलों को बढ़ावा मिलता है इसलिए इस और ध्यान दिया जाना चाहिए और आवश्यक का रिवाही की जाने चाहिए साहित्यकारों, कलाविदों, नाटककारों और संगितग्यों को बाबा का कहना है कि उन पर बहुत बड़ा उत्तरदाइत्व है अतेव उनको चाहिए कि समाज की रूची का परिशकार करें और उन्हें स्वस्थ मनुरंजन प्रदान करें आजकल सच्चाई, इमानदारी और सरत्ता के स्थान पर चालाकी और चतुराई को प्रश्रे दिया जाता है स्कूलों और कॉलिजों में धर्म और नैतिक आच्रण की शिक्षा नहीं दी जाती है समाज में बड़े कहलाने वाले लोग भी जिस प्रकार निरलज्जता के साथ ब्रश्टाचार, मिलावट और धोखा धड़ी में लीन अपने स्वार्थों की साध्रा में लगे रहते हैं वास्तों में इन सब बातों के कारण समाज में अपराद बढ़ते जा रहे हैं जिस प्रकार माँ अपने बिगड़े हुए बच्चे को अधिक प्यार करती है अपराधियों की और अधिक ध्यान देते हैं जो उनके सब के प्रती समान रूप से व्यापक प्रेम का परिचायक है बाबा सदा इस बात पर बल देते हैं कि अपराधी को अपना अपराध स्विकार करना चाहिए और जो भी दंड मिले सहर्श स्विकार कर लेना चाहिए तथा सदा ही ये निश्चे कर लेना चाहिए कि वो फिर कोई अपराध नहीं करेगा बाबा कहते हैं सहसी बनो जो कुछ परिणाम हो उसे सहन करने के लिए तयार रहो कभी मत नहारो धैरे रखो और सहन्शील बनो यदि कोई पाप हो गया हो तो सच्चे हिर्दे से प्रैश्चित करो दंड की अवधी को प्रैश्चित और अंतह शुग्धी में बिताओ अभी आप सुन रहे थे हमारा कारिक्रम प्रेमा अवतार श्री सत्य साई आज दिव्य जीवनी सत्यम शिवम सुन्दरम भाग दो पुस्तिका में वरनित भगवान बाबा के जीवन काल के अलोकिक प्रसंगों का एक भाग प्रस्तुत किया गया था साई प्रेम वाणि भगवान श्री सत्य साई बाबा का दिव्य संदेश अब हिंदी में अब प्रस्तुत है हमारा लोक प्रियकारिक्रम साई का प्यार जीवनाधार आज इसके अंतरगत हम न्यूजिलेंड देश के आउकलेंड निवासी श्रीमान रवींद्र ग्रोवर जी के साथ हुई हमारी भेंटवारता का एक भाग प्रस्तुत करने जा रहे हैं ये भेंटवारता हमारे स्टूडियो में 24 दिसंबर सन 2012 को रिकॉर्ड की गई थी थोड़ा एक हासिस्ता है ये अब भग्मान बाबा मारे साथ अपने में आए कहते हैं अपनी भेंग को बोलो कम अनसी में मेरे भेंदेली में है जी स्वामी सुबाइख से मैने भेंग को फोन के है बहिए स्वामी बता रहे है कम सीमी, कि अच्छा मैं कभी जाओंगे उसके बाद स्वामी मेरे एक मामा की बेटी है सपने में है दो बेहने हैं, बोले यू टू, तुम दोनों मेरे को मिलने आओ रवी अंजिनी के साथ तो हम वहां से निजिन से यहां पर आए उनका भाईया स्वामी सपने माया था कह रहते हैं कि आप दोनों यहां मिलने आओ मैं चलिए मेरे भेहन का प्रोग्राम था नहीं तो अचानक से चलने से पहले, दो-तीन दिन पहले फिर सपने में आए कजन सिस्टर के कहते हैं, सतारा, अठारा 19, 20, 21 अब पांच नंबर वोड़े, अब मत्ता नहीं क्या हम आलम ने अचानक से उनका भी चलने का प्रोग्राम बन गया मेरी बेहन का प्रोग्राम बन गया वो पांच लोग थे लेकिन लास्ट बिनेट पर टिकल अरेन नहीं हो पारे थे रेले बुकिंग कराई, वो वे बेटिंग लेस्ट में थी अचानक शाम को फोन आता है रेल बेस्टेशन से कि अभी अभी पांच टिक्टे केंसर होई है वोड यू लाइक तो टिक करेन का प्रोग्राम है, करेन आज रात को है एक जम जरेंज किया गया उनको मिले सीट नंबर सतारा, अठारा, उननीट, बीस, एकिस साहराम यहां पुटा परते हैं पहुँचे वो पांच दिन यहां पर रहा है डेट से सतारा, अठारा, उननीट, बीस, एकिस जब यहां पर पहुँचे हम सात लोग थे पांच फैमिली मेंबर, दो में मेरे पतनी वेरी फर्स डे, 17 जैम्वरी के बात है, 98 सातों के सपने में स्वामी है सातों के सपने में स्वामी है, सब को अपना अपना को experience दिया, लेकिन मेरे वाइफ को बोले आके I'll see you on first of February तो सुबार के मेरे वाइफ टेम बताया, first February को मैंने क्या बात करते है, इतना टाम तोई रहने लगे हम लोग हम तो कहले हफते बर के लिए आया उस समय न्यूजिलेंड ते एक ओर गुरुप भी आया हुआ था तो हम चाते थे गुरुप को जॉइन कलने उनके साथ, लेकिन नहीं खाप पाए दर्शय में भगवान बाबा मेरे पस आए क्याते है, वे आया यू फ्रॉम मैं स्वामी न्यूजिलेंड, तो हमेनी मैं स्वामी टू क्याते है, आगे चले गया दूसरो गुरुप ता, वे आया यू फ्रॉम न्यूजिलेंड, हौमेनी 10-11, गो उनको इंटर्विव बुला लिया वो था 31st of जैमवरी 1998 तो मेरे वाई बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई कि मैं पूरा साल छुट्टीन लेती हूँ एक दिन के छुट्टीन लेती हूँ पूरे साल में छुट्टीन लेती हैं चुट्टीन लेती हैं चुट्टीन बचेंगी हैं परशानती जाएंगे स्वामी के दर्शन के लिए और स्वामी यहां पर माते हैं तो आप हम एगनोर कर देते हूँ बहुत ज़्यादा अप्टेट तो अगले दिन सुबा मैंने उटके स्वामी को लेटर लिखा मैं स्वामी हमारे शादी हुई थी क्योंकि आपने बताया था हमारे शादी करने के लिए आपके डिरेक्शन थे आपके निर्देश से आपके अदेश से हमारा विवासम बनुआ उस नाते थे ये तो आपके पुत्री लगते है अगर ये आपके बीटे मैं अदेश आपको दमाद लगता हूँ कोई दमाद से आता विवार करता है कि मैं आपको पकार रहा हूँ बलाते हैं नहीं आप पत्र में लिखकर दर्शी नेरिया में पत्र में लिखके, पत्र को नीचे रखके, हाथ में लेके बैठा हूँ. अचाना भगवान बाबा चलते हैं, मेरे सामने खड़े हो गया. मेरे मन का उजाधारा बदल गई. मुझे अगर नहीं, ये भगवान है, मुझे भगवान को ऐसे नहीं लिखना चाहिए. मैंने पत्र को नीचे रख दिया, अंडर था कुशिन, ताकि भगवान को निजर ना आए, वो हाथ जोड़के बैठ गया. मेरे सामने खड़े हो गया. लेफ्ट, राइट, बाएं, दाएं, सब से पत्र ले रहे हैं. मैंने का पत्र मस्काल लिया. मैं को देखे, स्माइल किया. गिब मी यू लेटर. मैं स्वामी, ठीक है, I'm fine. मैं आपको बत देने नहीं चाहता है, मैं जानता है, मैंने क्या लिखा है. दुआर बोले, गिब मी यू लेटर. फिर मैंने चुपके, लोग मुझे कहते हैं, तुम लेटर कुन दे रहे हो? भाईया, मुझे मालू मैंने क्या लिखा है? फिर मैंने स्वामी को लेटर दे, उमको हाट पकर ले. मैं स्वामी, I'm sorry. प्लीज बला लो, where are you from? गा के बोले, where are you from? फिर मैंने स्वामी निजिलेंड, how many do स्वामी, go? 1st February, 1990. क्या बाद है? इंट्र्वी में, वो मेरे जीवन का सब से सुद्दर दिन है. इंट्र्वी रूम में हम तीन लोग थे, भावान बाबा, वो हम दुनों, में हमें पत्ने हैं. में पत्नी से बात करना लगया, you're very upset last night with him. तो में जगडा के साथ? है न? ओ, यह जगडा के साथ? आपको दो मुखा में हमें लोगा में करना हैं. कहते हैं, निशी अफ्रस्टेटरिटेंद ना? स्वामी कॉली थे, स्वामी नुट कॉली थे, नुट कॉली थे, पल्या दिन है? जो जो भावान आपला के सजर्वीर्वा सेफिखें– वह हमें पत्तुम्हार करना हैं, क्यों आचे नुट्टों की। कि नहीं, तुम्हें कोई विमारी निया, तुम्हें कोई सरजरी निकरने है, जी स्वामी, फिर वाइफ से बोलते हैं, तुम क्या चाहती हो, टेल मी, whatever you want, I will give you, you want children, I will give, what do you want, मेरे वाइफ ने हाँ जोड़े, स्वामी, मुझे किवला आपके भक्ती चाहिए, वह कुछ नहीं चाहिए, उनके सरप्यादा का भक्ती है, मेत्र मुड़े, पुत्र, मेरे से हिंदियें बोलने हैं, पुत्र क्या चाहते हो, I will give, मैं स्वामी, मैं एक सदार मुनिश्य हूँ, ना जाने कब मैं आपका हाँ साथ छोड़ दूँ, ना जाने कब मेरी मती मारी जाया, मुझे आप ते किवल एक प्रॉमिस चाहिए, किसी भी जनम में आप मेरे को नहीं छोड़ेंगे, किवल मेरे हाद पकले नहींगे, बस, मुझे कुछ नहीं चाहिए, स्वामी, आप मेरे साथ रहें, बस, just hold my hand, कहते हैं, I am very happy, I promise, I bless. बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर, आपने जो भगवान बाबा से मांगा है, सरवोच है, क्योंकि हमारी मनस, हमारी बुद्धी, कहां ले जाती है हमें, हम खुद नहीं जानते हैं, पर आपने ये वर्दान मां कि भगवान, आप हमारा हाथ नहीं छोड़िये, आप मुझे मच छोना, हो सकता है, मैं भटक जान छोड़ो दूँ आपको, माई में भटक जान बहुत आसान है, कि इत्ती लुबहमनी चीज़े हैं, लेकि आप मुझे मच छोना, कैसे हैं, आप प्रॉमिस, आप लेकि जान, जीवन साफ़ल हो जाए, ऐसा वर्दान मिलने से, फिर हम लोट के वापस आए, रिजिलन में, डॉक्टर ने बोला, मैं वाइट को, गो फर नदा सर्ज़री, इमिडियेट इस सर्ज़री क्वाइल, उसी रात को स्वामी सपने में आए, वोट इडिया टेल यू, नो सेज़री, मैंने क्या करता, कोई बिमारे नहीं है, कोई सेज़री की दूट नहीं है, मैं वाइट ने मना कर दिया, कुछ भी बज़ाए, शरीर को, मैं सज़री कराऊंगे, बहुत संदर, बहुत संदर, उनका संकल्प ही काफी है, उनने कहा दिया, हो गया, बिलकुल, बिलकुल, तो बहुत संदर रविंदर ब्रोबर जी, जो आपके अनुभव हैं, ना सिर्फ उनमे की अंदर की एक, भगवान बाबा के, सरवग्वववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव यह किताब पड़ो, सुरिश मिल लाता है, क्योंकि वही तो स्रोत्र हैं सारे गाले के वही स्रोत्र हैं, एक बास अशाद करश में बैठे थे, मैं अपने किताब लेकर बैठा, स्वामी आपने मुझे बोला है, दू एस्ट्रोजी, मैं इस तरीके ते कर रहा हूं, यह कर रहा ह मैं जयादा स्मार्ट बनने कोशिव कर रहा हूं, स्वामी, हुआ हूँ, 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 कैते हैं, डू जो इत्मोर लव, उदिदेफल, बहुदेफल, बहुदे आए, उन शरप्छा रहा, गैतने गोफर कॉंफरेंस, अचा। मैं बहुत अपने मेरी हैस्चित नहीं उसी रात को स्वामी सपने में कहते हैं गोफर कॉंफरेंट इस टॉपिक के बात करना और गोल मेडल वो सपने में में को गोल मेले पना रहे हैं तो स्वामी में क्या बात करने हैं कॉंफरेंट में मैं क्या एक मीने बाद एंड कॉंफरेंट के एंड में आदेश का अनुसरन करें, यही योगदान है, क्योंकि करना तो भगवान नहीं है, उनके अनकमप है, सब कुछ वो कर रहे हैं, वो एक पता रहे हैं, कई बार ऐसा हुआ है, कि जो क्लाइंट कही है, या जो पेशिंट है, कि मैं साइको थरेपी काफी करता हूं, कांस्लिंग कर करते हैं, दियर दियरे, तो कई बार ऐसा होता है, सवामी से अपने मां बताते हैं, कल यह बंदा आ रहा है, यह पॉल्लम है, और यह सुलूशन है, मैं सवामी फिर आप बताना हूं को, किसे नहीं मैं जाद तुम करो, मेरे कोई योगदान नहीं है, मुझे लगता है, मैं त अपने अनुभव हम सबसे बांटे, इसके लिए हम आपके बहुत-बहुत शुक्र गुजार हैं, तो बहुत-बहुत धन्यवाद, और जैसायराम, जैसायराम, अभी आप सुन रहे थे हमारा लोग प्रियकारिक्रम, साई का प्यार, जीवनाधार, आज इसके अंतरगत, न्यूजिलेंड देश के आउकलेंड निवासी, श्रीमान रवींद्र ग्रोवर जी के साथ हुई हमारी भेंट वारता का एक भाग प्रस्तुत किया गया था, टीम श्री सत्यसाई मेडिया सेंटर की ओर से उनसे वारता लाप कर रहे थे, डॉक्टर दीपक आनन्द, अब प्रस्तुत है हमारा कारिक्रम, दिव्यानुभव, आज इसके अंतरगत हम भगवान बाबा के पूर्व विद्यार्थी एवं श्री सत्यसाई ट्रस्ट मध्यप्रदेश के ट्रस्टी, इंदौर निवासी श्रीमान त्रिभुवन सचदेव जी के अनुभवों का एक भाग सुनेंगे, ओम श्री साइराम, भगवान बाबा के कमल रूपी चर्णों में मेरा कोटी-कोटी नमन, मैं जब अपनी व्यक्तिगत, यात्रा की बात करता हूँ, तो सबसे पहले मुझे 1972 का वह वाक्या याद आता है, जब मेरे पिता के चाचा जी ने उनको बाबा के बारे में एक पुस्तक ला करके दी, और उस पुस्तक के साथ ही हमारे पूरे परिवार की यात्रा भगवान की और अग्रिसर हो गई, एक जन्वरी 1973, बैंगलोर, वाइट फील्ड, जब सबसे पहली बार बाबा का दर्शन करने का मुझे सभागे प्राप्त हुआ, मैं मात्र साड़े ग्यारा बारा वर्श का रहा होंगा उस समय, और बाबा पर जब जो ही पहली नजर गई, तो एक ऐसा आकर्शन बाबा के प्रती जागरत हुआ, और शाम को जब दर्शन के लिए वापस बैठे, तो वहाँ एक वालिंटियर से पूछा, कि क्या हम बाबा को हार या फूल दे सकते हैं, तो इस व्यक्ति ने का क्यों नहीं, जब बाबा आपके सामने से गुजरे, तो आप बाबा को हार पहना सकते हैं, मैं और मेरा भाई, हम दोनों एक एक फूल माला अपने हाथ में ले करके बैठ गए, और जो ही बाबा हम सब के सामने से गुजरे, हम दोनों भाई एकटे खड़े हुए, और बाबा को फूल माला सबरपित करने का प्रयास किया, और बाबा ने बहुत प्रेम से मुस्कुरा करके देखा, और हिंदी में बोले, बैठो, बैठो, और मुझे समझ में नहीं आया, कि इतने सारे साउट इंडियन लोगों में, बाबा को कैसे पता चला, कि हम लोग हिंदी जानते हैं, और बाबा ने हमको बिठा दिया, और बहुत प्यार भरी निगाह से देखा, तीन चार दिन गुजर गए, बाबा ने उसके बाद हम में से किसी से भी बात नहीं की, तो मेरी माता जी भी हमारे साथ में थी, तो उनके दिल में एक ख्याल आया, लगे कि बाबा तो शायद बड़े लोगों के है, छोटे लोगों की और वो देखते ही नहीं है, तो हम लोग भी छोटे लोग हैं, इतनी दूर से आये हैं, पता नहीं बाबा हम में से किसी से बात करेंगे की नहीं, अब ही अमन में خयाल आ ही रहा था, कि बाबा अचानक चलते हुए दर्शन में जो हमारा का ड्राइवर है उसके पास पहुच गए और उससे प्रेम से पूछा तुम कहां से आया तो उसने हाँ जोड़ करके कहा सौमी इंदौर से और सौमी ने मानलो मेरी माता जी को यह जवाब दे दिया कि मेरे लिए कोई भी छोटा या बड़ा नहीं है देखो मैं तुम्हारे ड्राइवर तक से बात करके तुमको यह संदेश दे रहा हूँ और वापस आते ही भगवान ने पूरे परिवार को और्गनाइजेशन में समेट लिया पिता जी को कुछ अहम जिम्मेदारियां दे दी गई माता जी को अहम जिम्मेदारियां दे दी गई हमारे घर में बालविकास की कक्षा शुरू होनी हो गई और जो हमारे वाइस चांसलर थे उनकी बेटी जो थी वह उस समय इंदौर में थी और वे हमारे बालविकास की पहली गुरू बने और उनके साथ बैठ करके बालविकास के अंदर जो कुछ सीखने का मौका मिला यह उनको श्रेय जाता है 1978 के आसपास जब मैं अपनी दर्सवी कक्षा पास करके ग्यारवी में गया तो मेरे पिता जी ने मुझको और मेरे छोटे भाई धुरूव को हम दोनों को बुलाया और उनने कहा कि मेरे रिदय में यह बहुत इच्छा है कि तुम दोनों बैंगलोर में बाबा के कॉलेज में जाओ और वही पर अपना अध्यान करो कॉलेज एजुकेशन पूरी वही से प्राप्ट करो तो मैंने पिता जी से पूछा कि पिता जी वहाँ वातावरंड कैसा है बैंगलोर तो बहुत एडवांच सिटी है तो वहाँ आप हमें भेज रहे हैं तो पिता जी ने मुस्कुरा के कहा नहीं वह तो बहुत निर्मल वातावरंड है वहाँ बहुत अच्छी जगा है, वहां स्टूडेंट्स बहुत सिंपली रहते हैं, बहुत साधारन कपड़े पहनते हैं, सफेज शर्ट, सफेज पैंट पहनते हैं, पिक्चर्स नहीं देखते, मोटर साइकल पर घूमने नहीं जाते, सुभा शाम भजन करते हैं और सबसे बड़ी ब मैं एक 17-18 वर्ष का नव्यूवक था, जिसकी आँखों में कुछ सपने थे, मैं चाहता था कि मेरे पास एक बहुत तेज चलने वाली मोटर साइकल हो, मेरे दोस्त हो, हम फिल्म देखने जाएं, क्लब्स में जाएं, सैर सपाटा करें, घूमे फिरें, पर भजन, डिसिप्ल जिन, बाबा, यह सब कहीं उस पिक्चर में नहीं समा रहा था, पर पिता जी के अथक प्रयासों से, उन्होंने कहा कि तुम एक बार वहां जाओ, अगर तुम को वहां अच्छा लगे, तो तुम वहां रहना, और अगर नहीं अच्छा लगे, तो आगे प्रभू इच्छा, तो मुझको तो मालूमी था, कि मेरा वहां एडमिशन ही नहीं होगा, अगर मैं प्रयास ही नहीं करूंगा, तो मेरा एडमिशन कैसे होगा, पर हमारी माता जी ने, रोज, निरंतर, हर रोज एक पत्र बाबा को लिखा, और उस पत्र के माध्यम से, उन्हें जो भी बात कहनी होती थी, उसके अलावा वो एक बात जरूर लिखती थी, कि बाबा, मैं चाहती हूँ, कि मेरे दोनों पुत्रों का एडमिशन आपके कॉलिज में हो जाए, अब जब जाने का समय आया, तो माता जी ने बुलाया हम दोनों भाईयों को, और कहा, कि तुम दोनों भी एक पत्र लिख करके अपनी इच्छा जाहिर करो, मैंने भी फटाफट एक चिठी ली, बाबा को पत्र लिखा, और उसको एंवलप में डाला, और उसके लिख दिया, तू भगवान श्री सत्यसाइं बाबा, पोस्ट ओफिस प्रशान्ति निलियम, डिस्ट्रिक्ट अनंतपुर, 515134 आंद्रप्रदेश, और उसको ले जाकरके लेटर बॉक्स में डाल दिया, मेरे भाई ने भी पत्र लिखा, उसने पत्र को लिया, उसको एंवलप में डाला, और उसने उपर केवल लिखा, तू माई डियर लॉर्ड भगवान श्री सत्यसाइं बाबा, और उसके आगे कुछ भी नहीं लिखा, और उस पत्र को ले जाकरके, जो बाबा का सिहासन हमारे पूजा घर में था, उसके उपर जाकरके रख दिया, बाबा के चर्णों में रख दिया, और बाबा से प्रारतना करी, कि बाबा मुझे आपके कॉलेज में एडिमेशन प्राप्त करनी है, अब दे उसने सिधे जाकर के बाबा के चर्णों में रख दिया, शायद उसकी प्रारतना फॉरन स्विकार हो गई, हम दोनों जब बैंगलोर पहुँचे, तो वहां जाकर के वातावरन देखा, तो मुझको अनुपव हुआ, कि यहां कोई बहुत ही सुन्दर स्थान है, पर शायद म मेरे लिए कहा गया, क्योंकि मैं हायर सेकंडरी सिस्टम और मध्यप्रदेश बोर्ड से आया था, और वहर सीबी एससी के 10 प्लस टू सिस्टम से आया था, तो उसका ग्यारवी कक्षा के लिए, जिसको पी उसी वन बोलते हैं, उसके लिए चैन हो गया, और मेरा, चूंकि ड दोबारा बैठना पड़ेगा, ग्यारवी करनी पड़ेगी और बारवी करनी पड़ेगी, जो मुझे मन्जूर नहीं था, मैंने पिता जी से कह दिया, कि पिता जी आप समझते हैं, कि दो वर्ष एक नव युवक के जीवन में कितना बड़ा समय होता है, मैं दो वर्ष अप इतनी चिंता नहीं सता रही थी, जितनी चिंता इस बात की सता रही थी, कि मुझे अपने छोटे भाई के साथ बैठ करके कक्षाएं अटेंड करनी पड़ेंगी, अब चुकी एक बहुत विकट समस्या आन पड़ी, तो प्रफेसर कस्तूरी, जो कि उस समय बैंगलोर में एक बैटे का भी ग्यारवी में हो रहा है, पर वो दो वर्ष पीछे हो जाएगा, तो हमें क्या करना चाहिए? तो प्रफेसर कस्तूरी, जो कि एक बहुत ही ब्लिसफुल डिवोटी है, एक बहुत ही आनंद दाई भक्त है, उन्होंने अपने बिलकुल मुस्कुराते हुए एडमिशन ले लो, तो मैं आज भी एडमिशन ले लेता, तो यह मौका चूकने ना पाए, तुम ले लो एडमिशन और भगवान पर छोड़ दो, पर मेरा अहंकार आड़े आया, और मैंने पिताजी से कहा, कि मुझे अपने छोटे भाई के साथ उसी कॉलेज में नहीं पढ रही है, और वह वेंकटेश्वर युनिवर्सिटी से संबंदित है, बैंगलोर युनिवर्सिटी से संबंदित नहीं है, तो क्यों ना आप पुटपर्ती चले जाएं, और वहां कोशिश करें, हो सकता है आपके बड़े बेटे का एडमिशन उस नए कॉलेज में हो जाए, क और अगर आप वहां जाएंगे, तो मुझे ऐसी उमीद है कि शायद नया कॉलेज होने की वजह से इसको वहां एडमिशन प्राप्त हो जाए, हम प्रभु इच्छा मान करके छोटे भाई को बैंगलोर में छोड़ करके पुटपर्ती आ गए, वहां गुरुपूर्णी मा का अवश्य एडमिशन मिल जाएगा, उस जमाने में गणेश द्वार पर एक शेड होता था, बाई तरफ, जिसका नाम गणेश शेड बोलते थे, गणेश जी की प्रतिमा की वजह से, तो उस गणेश शेड में मैं अपना ट्रंक, होल डॉल, सब समान औगरा डाल गया, और वह बाबा की गाड़ी के पीछे बेता हाशा दोड रहा हूँ, बाबा की एक जलक पाने के लिए मैं घंटो लाइन में बैखने को तयार हूँ, मैंने बाबा के किताबों का अध्यान करना शुरू कर दिया, सुबह और शाम ध्यान करने का प्रयास करना शुरू कर दिया, और कि जो बाबा का वेरेंडा है जो वेरेंडा है जहां बाबा दर्शन देने आते वहां P.O.C. 1 के छात्र पहले से जिनका एडमिशन हो गया था वे बैठे हुए थे और बैंगलोर से कुछ सीनियर स्टूडेंट्स जिन्होंने अपनी P.O.C. 2 कंप्लीट कर ली थी और वो डिगरी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे तो चूकी पुटपर्ती एक नया कॉलेज खुल रहा था वेसा बैंगलोर छोड़ करके पुटपर्ती आ गए वो करीब 20 से 25 चात्र ऐसे भी थे तो रोज वहाँ मैं देखता था कि बाबा उन छात्रों के बीच में आते थे और वहाँ रोज ठाहगों की आवाजे आती थी और वहाँ देखते थे कि बाबा एक बहुत ही प्रसण्चित बहुत ही खुश्णमा और बहुत ही एक ऐसे प्रेम वाले व्यक्तित्व के स्वामी है मैंने सुचा था कि बाबा बहुत सीरियस किसम के होंगे पर बाबा वहां निरंतर चुटकुले बोलते थे किसी का गाल खीशते थे किसी को प्यार से जाकर के सिर पर सहला देते थे किसी को बहुत ही मजाकिया लहजे में कुछ बोलते थे और सारे आसपास के छातर हसते थे और मैंने देखा कि जब बाबा आते थे तो बाबा वहां किसी बच्चे से अंग्रेजी में बात कर रहे हैं किसी से हिंदी में बात कर रहे हैं किसी से तेलगू में बात कर रहे हैं और किसी से शायद दक्षिन भारती भाषाओं में बात कर रहे हैं जिसका मुझे ग्यान नहीं था अब पहला दिन जब बाबा के दर्शन के लिए हुआ मैंने अपने आपको पाया कि मैं भी बाबा के कॉलेज में एडमिशन पा चुका हूँ तो मैंने भी वहां जाकर के दौर लगाई और वरेंडे में जाकर के अपना स्थान रख लिया बाबा सुबह के वक्त दर्शन देने के लिए आए और बाबा धीमे धीमे बच्चों के बीच में आ रहे थे और सब बच्चों से कुछ ना कुछ बात कर रहे थे तो एक बच्चे से उन्होंने कोई दक्षिन भारतिय भाषा में कुछ बोला तो उस बच्चे ने कहा हैदराबाद तो स्वामी ने कहा कुछो यानि बैठ जाओ फिर दूसरे बच्चे के पास में आए उससे भी कोई दक्षिन भाषा में बात की उसने कहा बैंगलोर स्वामी ने उसको भी बिठा दिया फिर मैंने देखा एक और एक दक्षिन भारतिय चात्र दिख रहा है तो मैंने का ये तो बाबा इससे भी आके कोई दक्षिन भारतिय भाषा में बात करेंगे तो बाबा उस दक्षिन भारतिय जैसा दिखने वाले चात्र के पास में आए और बाबा ने उससे अंग्रेजी में पूछा वेर आर यू फ्रॉम सर बहुत प्रेम से ऐसा आप कहां से आये हैं तो उस व्यक्ति ने अपने घुटने के बल खड़े हो करके अंग्रेजी लहजे में कहा स्वामी I am from the United States of America उसका एक्सेंट जो था उसका बोलने का जो लहजा था वह दर्शा रहा था कि वह कभी भी भारत में नहीं रहा और उसने उत्तर में कहा कि स्वामी मैं तो अमेरिका से आया हूँ तो यह सुनके मुझे बड़ा आश्चरे हुआ मुझे लगा कि स्वामी इससे कोई दक्षिन भाशा में बात करेंगे पर उससे तो स्वामी को मालूम था कि इसको शायद कोई दक्षिन भाशा आती नहीं है और यह चाहे इसके माता पिता दक्षिन के रहे होंगे पर यह तो अंग्रेजी जानता है और स्वामी ने उससे अंग्रेजी में बात की फिर स्वामी मेरी और देख करके मुस्कुराए और मेरी और धीमे धीमे कदम रखते हुए आए मैंने अपने दोनों हाथ बाबा के समक्ष जोड लिए और मुस्कुराते हुए बाबा की और देखने लगा और मनी मन एक सवाल आया कि स्वामी अब आप मुझसे किस भाशा में बात करेंगे मुझे अंग्रेजी और हिंदी के अलावा कोई भाशा आती नहीं है पंजाबी आती है पर पंजाबी आपको नहीं आती तो आप मुझसे किस भाशा में बात करेंगे अब यह मन में सवाल हो ही रहा था स्वामी मेरी और मुस्कुराए और देख करके बोले तुम कहां से आया तो मुझे एकदम जटका सा लगा कि अरे स्वामी जानते हैं कि मैं हिंदी भाषा जानता हूं केवल तो मैं अपने घुटनों के बल खड़ा हुआ और मैंने कहा हाथ जोड़ करके स्वामी इंदौर से तो स्वामी बोले येस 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 यू आर फ्रॉम इंदौर नाट फ्रॉम आउट डॉर और सब बच्चे आसपास जो बैठे हुए थे वो खिल खिला के हस पड़े और स्वामी का कहने मैं इंदौर से हूँ तो स्वामी ने कहा तुम इंदौर से हो यानि तुम अंदर से हो तुम बाहर से नहीं हो और मुझे पहली बार ऐसा प्रतीत हुआ मानलो इस पहली ही मुलाकात में इस पहली ही बात में स्वामी ने मेरा दिल जीत लिया और मुझे इस बात का हैसास करा दिया कि तुम तुम मेरे अपने हो तुम बाहर के नहीं हो अभी आप सुन रहे थे हमारा कारिक्रम दिव्यान भव आज इसके अंतरगत भगवान बाबा के पूर्व विद्यार्थी एवं श्री सत्यसाई ट्रस्ट मध्य प्रदेश के ट्रस्टी इंदौर निवासी श्रीमान त्रिभुवन सचदेव जी के अनुभवों का एक भाग प्रस्तुत किया गया था इसी के साथ हमारे साई प्रेमवानी कारिक्रम के इस प्रसारण को हम यहीं विराम देते हैं आशा है हमारा आज का कारिक्रम आपको पसंदाया होगा अपने सुझाओं को हम तक जरूर भेजें हमारा वाटसअप नंबर है 9393 258 258 93 93 258 258 हिंदी भाषा में हमारी ये सभी प्रस्तुतियां यूट्यूब पर भी उपलब्ध हैं इन्हें वहां देखने या सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाओं देना न भूलें हे स्वामी आप दिव्वि पिता हैं हम आपके अंश हम में गुंजें गीता के स्वर स्वार्थ मोहना हमें बांधे कभी हम करुना सागर की बन जाएं लहर ये प्रार्थना आपके श्री चरणों में अर्पित करते हुए और ये प्रसारण आपको समर्पित करते हुए अववानी को विराम देते हैं धन्यवाद सप्रेम साइराम